हमसे गलती हो गई कि हमने भारत का नाम बदल कर इंडिया रख दिया। बहुत बड़ी गलती, क्योंकि आपको ये बात समझनी होगी जब भी कोई किसी देश पर कबजा करता है। कोई भी आकरमनकारी हो जब वो किसी देश पर कबजा जमाते हैं, सबसे पहली चीज़ वो क्या करते हैं, वो आपका नाम बदल देते हैं। ये हावी होने की टेकनूलोजी है, ये दास बनाने की तकनीक है, आप इस पर गौर कीजेगा, अगर आप अफरीकी अमेरिकी एतिहास पर गौर करें, जब अफरीकी लोगों को लाया जाता था, तो बंदरगाह परी, पहला काम ये होता था, कि उनका नाम बदल दिया जाता उनके जो भी अफ्रीकी नाम हुआ करते थे, वो बदल कर कुछ फाल तू नाम रख दिये जाते थे हमारे साथ भी यही किया गया है इंडिया, इसका क्या अर्थ है? इसका कोई अर्थ नहीं है तो अगर मैं आपको एक अर्थ ही नाम दे दूँ तो आप मेरे सामने एक अर्थ ही न बेवकूफ व्यक्ति बन जाएंगे क्योंकि मेरे पास एक अर्थ पूर्ण नाम है, मेरी एक परंपरा है, मेरी एक सब्विता है, आपके पास कुछ नहीं तो इस तरह से हम इंडिया बन गएं सबसे पहली बात ये है कि देश की, धर्णा, हर किसी के मन में रच बस जानी चाहिए क्योंकि राष्ट बस एक विचार होता है जब ये विचार आपके मन में प्रज्वलित होकर दिल में बस जाता है और आपका ये भाव सर चड़कर बोलता है तब जाकर सच में आपका एक देश बनता है नहीं तो देश बस एक कागज पर होता है ये हमारी आज की दुर्भा की पूर्ण सच्चाई है तो कम से कम जब वो 1947 में गए तो पहली चीज हमें ये करनी चाहिए थी कि नाम बदल दिया जाता और इस तरह से बदला जाता कि किसी ना किसी तरह से ये हर किसी के मन में गूंचता अभी आप भारत के लिए एक अंग्रेजी नाम इस्तमाल कर रहे हैं मुझे लगता है कि मैं हमारे वर्तमान प्रधान मंत्री जी से एक निवेदन करना चाहूँगा कि हमें इस देश का नाम बदल के कुछ ऐसा रखना चाहिए कि ये सब के दिल में धड़के